ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर बन गए हैं एकदम अलग तरीके के, नए तरीके के पकौड़े, वो भी पाँच मिनट में। बहुत ही क्रिस्पी होते हैं ये पकौड़े और इनको आप चटनी के साथ, टमाटो केचप के साथ या फिर कोई भी मीठी चटनी के साथ खा सकते हैं। छोटी मोटी पार्टी के लिए या फिर बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है ये।
रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए साथ में मिलके आज की स्पेशल रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
आज हम ये जो पकौड़े हैं मुरमुरा का इस्तेमाल करके बनाएँगे तो ये मैंने चार कप मुरमुरा लिए हैं, यानी कि लाही। और ये मुरमुरा आपको किराने वाली शॉप पे बहुत ही आसानी से मिल जाएँगे। और इनको हमें पहले पानी से अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद इसी पानी में हमें इनको गलने के लिए छोड़ देना है। बहुत जल्दी गलते हैं पाँच मिनट में। तो जब तक ये गल रहे हैं, हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। जब तक ये गल रहे हैं, एक ग्राइंडिंग जार में दो उबले हुए आलू डालेंगे, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ डालेंगे, साथ ही साथ हरा धनिया, हरी मिर्च और थोड़ा सा पानी डालकर इसको पीस लेते हैं। ये यहाँ पर हमारा आलू पिस गया है। तो पिसे हुए आलू को एक जार में निकाल लेना है और ये जो ग्राइंडिंग जार है, इसमें हम लाई को डालकर पीस लेते हैं। पीसने के बाद सारी चीज़ों को मिलाएँगे और डालेंगे इसमें कटा हुआ प्याज, चाट मसाला, जीरा, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला। पहले हम सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डालना भूल गई थी तो ये डाला मैंने एक चौथाई चम्मच नमक। नमक आप थोड़ा ध्यान रख के ही डालें, क्योंकि जो चाट मसाला हमने इसमें डाला है वो भी नमकीन होता है। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। साथ ही साथ डाला दो चम्मच बेसन। अच्छे से मिलाते हुए मिक्स करेंगे। मिक्सचर बनने के बाद तेल को गर्म होने के लिए रख देते हैं। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हाथों की मदद से तोड़ते हुए इसके हम ऐसे पकौड़े तैयार करेंगे। दोस्तों, ये जो पकौड़े हैं, मूंग दाल के पकौड़े से भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो इन पकौड़ों को तो आप एक बार अपने घर में ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। उलटते पलटते हुए इनको हम अच्छे से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। पकौड़े हमारे तल गए हैं, इनको निकाल कर रखा है मैंने एक प्लेट में और सर्व किया है हरी चटनी टमाटो केचप के साथ। चलिए तोड़ के देख लेते हैं। ये जो पकौड़े हैं ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है। तो आप भी एक बार इन मुरमुरे के पकौड़ों को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और आपके घर में ये पकौड़े सबको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाए रखें, मेरे साथ जुड़े रहें, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।